Hello everyone, welcome to our YouTube channel. यहाँ पे देखिए हम part 3 कर रहे हैं, जो आपका चैप्टर नंबर 7 है 6th class का फ्रैक्शन, उसकी exercise हमारी यहाँ पे रह गई थी। यदि आपने इससे पहले के दो पार्ट नहीं देखे तो आप चैनल पर जाए, विजिट करें और <clears throat> प्लेलिस्ट में आपको 6th class का चैप्टर सभी वहाँ पे हमने प्रोवाइड किए हुए हैं। इससे पहले के जितने भी चैप्टर्स आपके हैं और पार्ट वगैरह जितना भी है सब हमने वहाँ पे दिया हुआ है आपको। तो आइए चलो शुरू करते हैं यहाँ पे exercise 7.4 से। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कहता है आपका कि आपके पास कुछ शेडेड पोर्शन, जो आपका ये पोर्शन है, इनको आपको फ्रैक्शन में लिखना है और उसके बाद असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर में उनको लिखना है, मतलब करना है, अरेंज करना है और उसके बाद बताना है कौन सा बड़ा या कौन सा छोटा है, किसके बराबर होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ए पार्ट हम यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे टोटल कितने हैं, यहाँ पे टोटल पार्ट हमारे कितने हैं, 1 2 3 4, 4 2 जा 8। टोटल पार्ट यहाँ पे 8 है और शेडेड पार्ट यहाँ पे कितने हैं आपके 3 पार्ट है, तो ये फ्रैक्शन बन जाएगी 3/8। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपके टोटल पार्ट कितने हैं, 8 है और शेडेड पार्ट यहाँ पे कितने हैं आपके 4 और ये प्लस 2 ये 6 है, तो ये फ्रैक्शन बन जाएगी आपकी 6/8। नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे देखिए आप, इसके अंदर 2 3 एंड 4, तो ये आपकी फ्रैक्शन हो जाएगी 4/8। नेक्स्ट यहाँ पे 1 पार्ट है तो ये आपकी 1/8। बात करते हैं असेंडिंग ऑर्डर की, लाइक फ्रैक्शन है तो सबसे पहले 1/8 आएगा। 1/8 से जो आपका बड़ा है वो आपका 3/8 है और 3/8 से बड़ा होता है आपका 4/8 एंड 4/8 से बड़ा होता है आपका 6/8। अब बात करते हैं, ये तो आपका हो गया असेंडिंग ऑर्डर। यदि आपको इसी का डिसेंडिंग ऑर्डर लिखना है तो आप इधर से इसको डिसेंडिंग कर सकते हैं, मतलब सबसे पहले 6/8 लिखेंगे, फिर 4/8 लिखेंगे, फिर 3/8 लिखेंगे, फिर 1/8 लिखेंगे। अब बात करते हैं कौन सा किससे बड़ा है किससे छोटा है, तो यहाँ पे देखिए 1/8 आपका 3/8 से छोटा है, 3/8 आपका 4/8 से छोटा है एंड 4/8 आपका 6/8 से छोटा है। तो ये आप इस तरह इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका बी पार्ट है, बी पार्ट आप सिंपली इसको कर सकते हैं, जैसे इसके अंदर टोटल कितने हैं यहाँ पे 9 है, टोटल 9 पार्ट है तो डिनोमिनेटर में आपका 9 आ जाएगा। नेक्स्ट कलर्ड कितने हैं यहाँ पे, शेडेड रीजन आपके है 8 है तो ये आपका 8/9 हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे देखिए शेडेड रीजन आपके 1 2 3 4 है तो ये आपका 4/9 हो जाएगा। इसमें आपका 1 2 3 है तो ये 3/9 हो जाएगा। एंड नेक्स्ट इसमें 6 है आपके तो ये 6/9 हो जाएगा। असेंडिंग ऑर्डर की बात करता हूं तो ये सबसे पहले 3/9 आएगा, उसके बाद 4/9 आएगा, एंड फिर आपका सिक्स बाई नाइन आएगा एंड एट बाई नाइन आएगा। ये आपका असेंडिंग ऑर्डर इसका हो जाएगा। डिसेंडिंग की बात करते हैं तो डिसेंडिंग में आपको इधर से लिख देना है इसको। सबसे पहले नाइन बाई एट लिखना है, फिर सिक्स बाई नाइन लिखना है, फिर फोर बाई नाइन लिखना है, थ्री बाई नाइन लिखना है। यदि आपको डिसेंडिंग ऑर्डर नहीं आता है तो आप प्रीवियस वीडियो देखें, वहां पे डिसेंडिंग ऑर्डर असेंडिंग ऑर्डर मैंने अच्छे से समझा रखा है। उसके बाद बड़े या छोटे की बात करते हैं तो थ्री बाई नाइन आपका छोटा हो जाएगा फोर बाई नाइन से, फोर बाई नाइन आपका छोटा हो जाएगा थ्री बाई नाइन से एंड मतलब सिक्स बाई नाइन से एंड सिक्स बाई नाइन आपका छोटा हो जाएगा एट बाई नाइन से। तो ये आपका इसका सिंपली आंसर हो जाएगा। सी पार्ट है आपका, यहाँ पे आपको शो करना है two by six, four by six, eight by six and three by six on the number line. और उसको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे बताना है कि कौन सा छोटा या कौन सा बड़ा होगा। अब यहाँ पे सिंपली यहाँ पे देख पा रहे हैं आप फाइव बाई सिक्स है, टू बाई सिक्स है, लाइक फ्रैक्शन है, डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे फाइव और टू में कंपेयर करेंगे, फाइव बड़ा है तो इधर हो जाएगा, ये ये वाली फ्रैक्शन बड़ी हो जाएगी। इसी तरह थ्री बाई सिक्स है एंड ये आपका जीरो है। तो इसको हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यदि मैं यहाँ पे सिक्स से जीरो को हम क्या कर सकते हैं, सिक्स से मल्टीप्लाई एंड सिक्स से डिवाइड करा दूं तो यह क्या हो जाएगा आपका zero into six, zero upon six, इसको लिखा जा सकता है। अब जीरो अपॉन सिक्स, अब यहाँ पे देखो आप थ्री बाई सिक्स है और यहाँ पे जीरो बाई सिक्स है, तो लाइक फ्रैक्शन हो गई और यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री और जीरो में थ्री बड़ा हो जाएगा, तो इस तरह आपका साइन आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए सिक्स और सिक्स बराबर है, जो डिनोमिनेटर है वो सेम है। न्यूमिनेटर चेक करेंगे, वन और सिक्स में सिक्स बड़ा होता है तो इस तरह हो जाएगा। यहाँ पे भी डिनोमिनेटर सेम है और न्यूमिनेटर चेक करेंगे एट और फाइव में एट आपका बड़ा हो जाएगा। तो ये तो आपके इसमें जो साइन है वे हमने यहाँ पे लगा दिए। उसके बाद इसे नंबर लाइन पे कैसे पुट करना है ये हम आपको बता चुके हैं। सिंपल आपको एक नंबर लाइन लेनी है जीरो टू वन, यहाँ पे सिक्स पार्ट करने हैं इसके, वन टू थ्री फोर, ये आपका हो जाएगा वन टू थ्री फोर, यहाँ पे फाइव ले लेंगे। वन को हम क्या लिख सकते हैं six upon six, that is our one, तो यहाँ पे आपका ये वन हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे टू बाई सिक्स लिखना है तो this point is two by six, इस तरह ये आपका हो जाएगा। फोर बाई सिक्स भी हो जाएगा। एट बाई सिक्स के लिए आपको यहाँ पे टू और आगे बढ़ा देंगे हम यहाँ पे, तो ये आपका सेवन अपॉन सिक्स हो जाएगा और ये आपका एट अपॉन सिक्स हो जाएगा। इस तरह भी आप इसको कर सकते हैं। यहाँ पे कंपैरिजन करना है, कंपैरिजन यहाँ पे भी आप कर सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये आपका मिस, ये आपका जो फ्रैक्शन है ये अनलाइक फ्रैक्शन है, one by seven and four by, मतलब one by seven and one by four. तो इसमें देखना आपको कौन बड़ा है कौन छोटा है, तो यहाँ पे क्या करेंगे फोर से मल्टीप्लाई करा देंगे, फोर से डिवाइड करा देंगे, यहाँ पे सेवन से मल्टीप्लाई सेवन से डिवाइड, ये फोर अपॉन ट्वेंटी एट और ये आपका सेवन अपॉन ट्वेंटी एट। अब ये लाइक फ्रैक्शन हो गई, फोर और सेवन में आपका सेवन बड़ा होता है तो इस तरह का साइन यहाँ पे लग जाएगा। This is our this. And next यहाँ पे आप इस तरह चेक कर सकते हैं। लाइक फ्रैक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अनलाइक में थोड़ा वो डिनोमिनेटर को आपको अरेंज करना होगा। क्वेश्चन नंबर फोर को भी आप कर सकते हैं आराम से। क्वेश्चन नंबर फाइव भी कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको देखो ये आपका अनलाइक फ्रैक्शन है, इनको पहले फ्रैक्शन में लाइक फ्रैक्शन में चेंज करो, उसके बाद इसको कर सकते हैं इजीली। इसी तरह ये सब पार्ट आप यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे पूरी exercise आपकी ये की जा सकती है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन की ऑफ ए फ्रैक्शन। फ्रैक्शन को जोड़ा और घटाया कैसे जाए। अब इसके लिए देखिए आपको जरूरत पड़ेगी एलसीएम की। तो एलसीएम आपका लिस्ट कॉमन मल्टीप्लायर आपको याद होना चाहिए कि एलसीएम आप कैसे निकालते हैं। अब यहाँ पे देखिए सिंपली सबसे पहले हम बात करेंगे जो आपकी लाइक फ्रैक्शन होती है उनको कैसे जोड़ा जाता है। लाइक फ्रैक्शन, इसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले ऐड कर लेते हैं। ऐड के लिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, two upon three and plus का साइन लेंगे वन अपॉन थ्री। तो इसको ऐड कराने के लिए देखो डिनोमिनेटर आपका सेम है तो एलसीएम क्या आ जाएगा आपका थ्री आ जाएगा और ऊपर वाले डिजिट को प्लस करा देंगे टू प्लस वन, तो this is our three upon three. तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बी पार्ट हम यहाँ पे ले लेते हैं, ये आपका ले लेते हैं four upon five plus one upon five या टू अपॉन फाइव ले लेते हैं यहाँ पे। तो डिनोमिनेटर आपका सेम है तो एलसीएम आपका सेम फाइव हो जाएगा एंड ये आपका हो जाएगा four plus two, this is our six upon five. तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ये तो आपकी बात हो जाती है लाइक फ्रैक्शन की। अब बात करते हैं अनलाइक फ्रैक्शन के। अनलाइक फ्रैक्शन, अब अनलाइक फ्रैक्शन में क्या होता है, अब यहाँ पे हम ले लेते हैं four upon five plus two upon ten, इस तरह हम ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये आपकी अनलाइक फ्रैक्शन है। अनलाइक फ्रैक्शन मतलब डिनोमिनेटर डिफरेंट है। तो यहाँ पे हम डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो हम यहाँ पे टेन के फैक्टर करेंगे two into five and five के फैक्टर करेंगे वन इंटू फाइव। और यहाँ पे हमें निकलना क्या है, एलसीएम निकालना है। एलसीएम आपने निकाला है प्रीवियस क्लासेस में। तो यहाँ पे देखिए जो आपकी कॉमन होती है फाइव, इसको वन टाइम लिखेंगे, बाकी सबको लिख देंगे। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा टेन, तो एलसीएम इज टेन। तो यहाँ पे आपका एलसीएम आ जाएगा टेन। अब देखो यहाँ पे इस टेन को डिवाइड कराएँगे फाइव से, फाइव से डिवाइड कराएँगे तो टू आएगा, टू इंटू फोर प्लस टेन को डिवाइड करेंगे टेन से तो वन आएगा, वन इंटू टू, तो सिंप्लीफाई कराएंगे तो ये आपका आ जाएगा eight plus two upon ten, this is our ten upon ten. तो ये आपका क्या हो जाएगा, इसका एडिशन हो जाएगा अनलाइक फ्रैक्शन का। तो ये तो बात आ जाती है आपकी एडिशन की। यदि हमें सब्ट्रैक्शन कराना है, अब सब्ट्रैक्शन में देखिए, सब्ट्रैक्शन में आपका क्या हो जाएगा, मान लेते हैं टू अपॉन थ्री को माइनस कराना है वन अपॉन थ्री, ये आपका सब्ट्रैक्शन कराना है लाइक फ्रैक्शन के अंदर, तो आपका एलसीएम थ्री रहेगा, two minus one, this is our two minus one, तो वन अपॉन थ्री, तो ये आपका आंसर आ जाएगा one upon three. Four upon five में से माइनस कराना है टू अपॉन फाइव, तो आपका एलसीएम आ जाएगा फाइव एंड ये आपका हो जाएगा four minus two, this is our two upon five. तो इस तरह आपका क्या होता है, सब्ट्रैक्शन होता है। अनलाइक के, अनलाइक के लिए यदि मैं बात करता हूँ, फोर अपॉन फाइव में से माइनस कराना है टू अपॉन टेन, तो सेम एलसीएम आ लेंगे, यहाँ पे एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम आपका कितना आ जाएगा, यहाँ पे टेन आ जाएगा। उसके बाद टेन को फाइव से डिवाइड करेंगे टू, और टू इंटू फोर तो आपका एट हो जाएगा, माइनस फिर टेन को डिवाइड करेंगे टेन से तो वन, वन इंटू टू तो आपका कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। This is our eight minus two, तो ये सिक्स अपॉन टेन, तो answer is six upon ten. तो ये आपका क्या हो जाएगा, अनलाइन, अनलाइक फ्रैक्शन का एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन यहाँ पे बता दिया हमने, और लाइक फ्रैक्शन का एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन हमने यहाँ पे बता दिया। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स इनके देख लेते हैं। यहाँ पे इन्होंने देखिए क्या किया, five upon eight twenty eight plus four upon twenty eight, यहाँ पे क्या होता है, एट ट्वेंटी एट एलसीएम आ जाएगा, फाइव प्लस फोर, तो ये आपका आ जाएगा नाइन अपॉन ट्वेंटी एट। तो ये आपका क्या हो जाएगा, डू दिस एक्सप्लेन दैट। अब यहाँ पे इसको समझने के लिए क्या करना होता है हमें, इन्होंने कुछ स्टेप वगैरह दिए हैं, तो स्टेप वगैरह को आपको याद नहीं रखना है, सिंपल जैसे हमने आपको बताया इस तरह आप इसको कर सकते हैं। इस स्टेप को याद रखने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे। अब देखें यहाँ पे क्या है सिस्टम आपका, सीधा exercise में पहुंचते हैं, ये हम आपको करा चुके हैं। इन्होंने यहाँ पे क्या किया, फिगर की हेल्प से बताया है। तो फिगर की हेल्प से हमने आपको बताया कि कैसे आप कैलकुलेट करा सकते हैं, कैसे मिक्स फ्रैक्शन निकालते हैं। थोड़ा सा और समझ लेते हैं हल्का सा इसको। टोटल पार्ट है वन टू थ्री फोर फाइव, तो टोटल पार्ट कितने हैं, फाइव है, और शेड कितना हो रखा है इसमें, वन है, तो वन बाय फाइव तो ये हो जाएगा। यहाँ पे फाइव है और ये टू है, तो ये टू बाय फाइव हो जाएगा। उसके बाद इन्होंने क्या किया, कितना आया आपका वन टू थ्री, मतलब थ्री बाय फाइव आपका आया। तो one by five, two by five और इज इक्वल टू आपका आ रहा है थ्री बाय फाइव। तो यहाँ पे पूछा है इसने कि यहाँ पे आपका एडिशन होगा या सब्ट्रैक्शन होगा। तो यदि मैं इनको जोड़ देता हूँ, इन दोनों को जोड़ना है आपको, तो कितना आना चाहिए? थ्री बाय फाइव। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एडिशन हो जाएगा। और सिंपली आप इसको कलर्ड है ये ये तो पहले से ही कलर्ड है। अब यहाँ पे तीन पार्ट कलर्ड है, यहाँ पे दो पार्ट कलर्ड है, यहाँ पे एक पार्ट कलर्ड है। तो दो प्लस एक तीन हुआ होगा, तभी तो यहाँ पे तीन पार्ट कलर्ड है। तो इसलिए यहाँ पे क्या होगा? ऐड करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए one two three four five, यहाँ पे टोटल कितने पार्ट है इसके? फाइव पार्ट है। और यहाँ पे कितना है? टू और थ्री। तो ये आपको इसको लिख सकते हैं हम फाइव अपॉन फाइव, इसको लिख सकते हैं हम थ्री अपॉन फाइव। तो यहाँ पे कितने कलर बच रहे हैं हमारे? इक्वल टू में कितने कलर आ रहे हैं? टू आ रहे हैं। तो मतलब यहाँ पे क्या हुआ है, फाइव में से यदि मैं थ्री माइनस करता हूँ तभी तो हमारा टू आएगा। तो यहाँ पे साइन किसका लगेगा? माइनस का लगेगा। नेक्स्ट सी भी आप इसी तरह कर सकते हैं। अब इसके बाद देखिए सोल्व करना है आपको। ये मैंने लाइक फ्रैक्शन अनलाइक फ्रैक्शन आपको बोर्ड के ऊपर समझा दिया कैसे होता है। तो यहाँ पे क्या करना है, एटीन आपका सेम रहेगा फर्स्ट के अंदर और वन प्लस वन करा देंगे सिंपल, तो ये two upon eighteen, this is our answer. Next हमारा यहाँ पे फिफ्टीन सेम रहेगा और यहाँ पे एट प्लस थ्री करा देंगे तो ये आपका आ जाएगा eleven upon fifteen, this is our answer. <clears throat> Subtraction के केस में भी हमारा क्या हो जाएगा, सेवन सेम रहेगा, मतलब यहाँ पे सेवन सेम रहेगा, सेवन माइनस फाइव तो टू अपॉन सेवन, ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इस तरह हम इसको सिंपली करा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए डी भी आप कर सकते हैं, ई भी कर सकते हैं, क्योंकि ये सब लाइक फ्रैक्शन है, ये आप लोग कर सकते हैं। जी को ले लेते हैं one minus two upon three, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पे, इसको वन अपॉन वन लिखा जा सकता है, इसको लिखा जा सकता है टू अपॉन थ्री। तो यहाँ पे देखो वन और थ्री का एलसीएम क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। थ्री को डिवाइड करेंगे वन से तो थ्री आएगा, उसके बाद थ्री इंटू वन तो आपका यहाँ पे थ्री आ जाएगा, माइनस थ्री को डिवाइड करेंगे थ्री से वन आएगा, वन इंटू टू टू आ जाएगा, तो ये one by three, this is our answer. तो ये क्या आंसर आ जाएगा, वन बाई थ्री। या इसको हम लाइक फ्रैक्शन में बना ले, वन को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री अपॉन थ्री लिख सकते हैं, फिर तो आपका ये और सिंपल हो जाएगा। नेक्स्ट आप एच भी कर सकते हैं और यहाँ पे three minus twenty five upon five लिखा हुआ है आपका, तो यहाँ पे ये तो आप इसको इसके नीचे वन मान के कर लो, अदरवाइज आप इसको क्या करो, थ्री के अंदर हमने फाइव से मल्टीप्लाई फाइव से डिवाइड करा दिया तो ये फिफ्टीन अपॉन फाइव हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व अपॉन जितना भी आपका है ये ट्वेल्व अपॉन फाइव है, माइनस ट्वेल्व अपॉन फाइव, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री अपॉन फाइव, ये आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद इस तरह के जो आपके क्वेश्चन होते हैं <clears throat> इसको आपको कर लेना है। इसमें क्या है, शुभम पेंटेड कर रहा है two by three of the wall space in his in his room, और उसकी जो सिस्टर है माधवी वो क्या कर रही है, उसको हेल्प कर रही है three by one by three paint करने के लिए। तो इन्होंने पूछा कि how much did the paint together, दोनों मिलके कितना पेंट करेंगे, एक कर रहा है टू बाई थ्री, दूसरा कर रहा है वन बाई थ्री, दोनों को जोड़ो थ्री बाई थ्री, मतलब थ्री बाई थ्री पेंट कर देंगे दोनों। उसके बाद यहाँ पे मिक्स की बात करते हैं। मिक्स नंबर आपकी जो मिक्स फ्रैक्शन है या मिसिंग फ्रैक्शन जो आपकी है वो कैसे निकालनी है। मिसिंग फ्रैक्शन में आपका है यहाँ पे सेवन अपॉन टेन, कुछ माइनस कराया उससे हमारा आ गया थ्री अपॉन टेन। तो सेवन अपॉन टेन में से क्या माइनस कराऊं जिससे थ्री अपॉन टेन आ जाए, तो यहाँ से यदि मैं फोर अपॉन टेन माइनस करा देता हूँ तो थ्री अपॉन टेन आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह आपको ये करना है। नेक्स्ट बी भी आप कर लेंगे, सी भी आप कर लेंगे एंड डी भी आप कर लेंगे। उसके बाद पांचवे में देखिए Javed has given five upon seven of a basket of orange, मतलब जावेद क्या करता है, जो फाइव अपॉन सेवन बास्केट है वो ऑरेंज की देता है, उसकी देता था। उसके बाद what fraction of orange was left in the, मतलब टोटल कितना वन मान लेते हैं, वन में से फाइव अपॉन सेवन माइनस करा देंगे, जो भी आपका आएगा वही कितना बच जाएगा उसके ऑरेंज बास्केट के अंदर बच जाएंगे। एडिंग एंड सब्ट्रैक्शन के बारे में मैं आपको ये करा चुका हूँ, किस तरह ऐड करते हैं एंड किस तरह सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैथमेटिकल क्वेश्चन देख लेते हैं। ये जैसे कि इन्होंने कहा कि subtract three upon four from five upon six, तो फ्रॉम से बाद वाली जो डिजिट होती है उसको पहले लिखते हैं फाइव अपॉन सिक्स। करना क्या है, सब्ट्रैक्ट, तो यहाँ पे माइनस लगाएंगे। उसके बाद ये आपको सेम एज इट इज लिखेंगे थ्री अपॉन फोर। अब यहाँ पे देखना क्या है, ये अनलाइक फ्रैक्शन है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे फोर है, तो यहाँ पे क्या करना होता है, एलसीएम निकालना होता है। एलसीएम कैसे निकालेंगे, सिंपल अपना तरीका होता है एलसीएम निकालने का। सिक्स इन सिक्स के फैक्टर करेंगे थ्री इंटू टू, फोर के फैक्टर करेंगे टू इंटू टू, एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम आपका क्या हो जाएगा, ये एक टू कॉमन है तो इसको टू को एक टाइम लिख लेंगे, थ्री इंटू टू तो आपका हो जाएगा twelve, twelve is our LCM, तो ट्वेल्व यहाँ पे आपका आ जाएगा। ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे सिक्स से तो आपका टू आएगा, टू इंटू फाइव टेन आपका हो जाएगा, माइनस ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा, थ्री इंटू थ्री आपका नाइन हो जाएगा, तो ten minus nine one by twelve, तो आंसर इज वन बाई ट्वेल्व। इस तरह आपका ये हो जाएगा। ये तो आप इसको एलसीएम लेके करें या आप इसको क्या करें, लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर ले। अब थ्री अपॉन फोर है आपका एंड फाइव अपॉन सिक्स है, तो थ्री अपॉन फोर को लाइक फ्रैक्शन में करने के लिए इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, थ्री अपॉन फोर के अंदर सिक्स से मल्टीप्लाई सिक्स से डिवाइड कराना पड़ेगा, तो ये एटीन अपॉन ट्वेंटी फोर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कितना है यहाँ पे फाइव बाय सिक्स है, तो इसके अंदर फोर से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड कराना होगा, तो ये आपका ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी फोर हो जाएगा। यहाँ पे आपका देखिए थ्री थ्री जन नाइन, इस तरह आप इसको यहाँ पे कर सकते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आपको ऐड करना है two by five plus one by three, तो इसको भी ऐड किया जा सकता है, या तो इसको लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करा लो, अदरवाइज इसको आप ऐसे ही सिंपली एलसीएम ले लो इसका, तब भी एलसीएम से भी ऐड हो जाएगा। लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं इसको, two by five into three से मल्टीप्लाई एंड थ्री से डिवाइड, तो six by fifteen, one by three को फाइव से मल्टीप्लाई एंड फाइव से डिवाइड, तो फाइव बाई फिफ्टीन, दोनों को ऐड करेंगे तो six by fifteen plus five by fifteen, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा इलेवन बाई फिफ्टीन, तो answer is eleven by fifteen. Simplify करना है आपको ये, तो इसको भी आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं इजीली, एलसीएम लेके सिंप्लीफाई कर सकते हैं, या इसको फ्रैक्शन लाइक फ्रैक्शन में भी आप इसको चेंज करा सकते हैं, तब भी आपका हो जाएगा। उसके बाद मिक्स फ्रैक्शन की बात आती है कि मिक्स फ्रैक्शन में सब्ट्रैक्ट या ऐड कैसे करें। तो सिंपल क्या है, मिक्स फ्रैक्शन को आपको फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट कराना है, देन आपको सब्ट्रैक्ट या ऐड कराना है। तो जैसे ये टू फोर अपॉन फाइव ये मिक्स फ्रैक्शन में है तो इसको फ्रैक्शन में डालेंगे, five, five into two ten plus four, तो आपका फोर्टीन अपॉन फाइव तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है थ्री, फाइव अपॉन सिक्स, तो आपका सिक्स नीचे आएगा, six into three eighteen plus five, तो आपका ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्स आपका ये हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, fourteen upon five plus twenty three upon six, इनका एलसीएम लेना है एंड देन ऐड कराना है। एलसीएम आप लेना जानते हैं, एलसीएम लेने के बाद आप सिंपल ऐड कराएंगे तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपका आंसर आएगा उसको आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन के अंदर ही लिखना है, क्योंकि क्वेश्चन हमारा किसके अंदर दिया हुआ है, फ्रैक-, मिक्स फ्रैक्शन के अंदर क्वेश्चन दिया हुआ है, तो आंसर को भी मिक्स फ्रैक्शन के अंदर लिखना है। और मिक्स फ्रैक्शन के अंदर लिखने का जो तरीका होता है वो मैं आपको समझा चुका हूँ अपनी पिछली वीडियोस में, तो आप वहाँ पे जाके इसको चेक करिएगा एक बार। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आप कर सकते हैं, थर्टीन आप कर सकते हैं, एंड इस exercise को भी आप यहाँ पे सोल्व कर सकते हैं। ये सभी पार्ट्स आप इसके कर सकते हैं यहाँ पे, जितनी भी आपकी exercise है। यदि आपको किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो आपको कमेंट बॉक्स में जाना है, वहाँ पे क्वेश्चन डालना है, आपको solution जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो इसी चैप्टर में आज के लिए इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आशा करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं। चैनल पे बने रहने के लिए धन्यवाद। अपने दोस्तों, अपने फ्रेंड जितने भी आपके हैं सबको शेयर करें एंड हमारे चैनल को रिकमेंड करें अपने दोस्तों के साथ। जो भी आपकी क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ आपके रहने वाले हैं सभी को आप ये चैनल शेयर कर सकते हैं। Thank you all.